Dear students welcome to GATE Academy. So एक बूलियन अलजेब्रा का पजल uh, आपके लिए है। सो, आपको क्या करना है? uh, मैं सॉल्यूशन तो इसी वीडियो में ही बता दूँगा बट आप क्या कीजिए uh, ये आपका क्वेश्चन है इसको आपको मिनिमाइज करना है सिंप्लीफाई करना है ये ऑप्शंस है। तो आप क्या करेंगे वीडियो को पॉज करेंगे आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे खुद से कोई भी एक ऑप्शन जो भी आपका सही आएगा उसको मार्क करेंगे और फिर वीडियो को कंटिन्यू करेंगे चेक करने के लिए कि आपका आंसर जो है वो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है? तो अब मैं ये होप कर रहा हूँ कि आपने पॉज कर दिया है, आपने सॉल्व कर दिया है, आपने आंसर को मार्क कर दिया है। Now you are checking the answer, ठीक है? चलिए तो मैं आपके लिए ये बुलियन का जो आ, ये पजल है ये मैं सॉल्व करता हूँ। सो देखिए क्वेश्चन आपको दिया हुआ है x XOR y complement XOR x complement y, ठीक है? ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको मुझे सिंप्लीफाई करना है। तो जस्ट मैं अभी फर्स्ट ये पार्ट को सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, ठीक है? अगर मैं ये पार्ट को सिंप्लीफाई कर रहा हूँ तो आपको पता होना चाहिए कि एक्सॉर में अगर एक इनपुट कॉम्प्लीमेंट है तो वो होल कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट हो जाता है और एक्सॉर का कॉम्प्लीमेंट एक्सनॉर है, बट फिर भी मैं इसको दो स्टेप में लिख रहा हूँ, है तो एक स्टेप का, बट फिर भी आपके लिए मैं इसको दो स्टेप में कंप्लीट कर रहा हूँ। तो ये आपका पहला स्टेप हो गया, ठीक है, और इसके आगे तो लिखा हुआ है ये, और इसके बाद ये दूसरा स्टेप एक्सनॉर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये आपका एक्स एक्सनॉर वाई, ठीक है, और ये XOR with x complement y, ठीक है। एक स्टेप में हो सकता था बट फिर भी हो सकता है कुछ लोग न्यू स्टार्ट कर रहे हो तो उनको कुछ प्रॉब्लम ना हो करके मैंने ऐसे लिखा है। नेक्स्ट आप देखिए, नेक्स्ट अब इसके बाद आप इसको सॉल्व कीजिए और इसको सॉल्व कीजिए, मींस ये एक्सॉर को आप सॉल्व करेंगे, इसको एक कंप्लीट सिंगल टर्म एज्यूम करेंगे और इसको अलग टर्म, ठीक है। तो first term and second term दो ही टर्म्स है, ये अलग अलग नहीं है, ठीक है, ये कंबाइंड एक ही टर्म है अब मेरा, ओके। तो ऐसे एज्यूम करके ही मैं आगे सॉल्व करूँगा, ओके। एक्सॉर है तो देखिए ये हो गया आपका एक्स एक्सनॉर वाई, और एक्सॉर के डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये आ गया एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई का whole complement plus first term का कॉम्प्लीमेंट, फर्स्ट टर्म का complement dot x complement y, like this, ठीक है। सो पहला टर्म दूसरे का कॉम्प्लीमेंट प्लस पहले का complement dot second term without complement, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो ये आ गया आपका x y plus x complement y complement, और इसको सॉल्व करोगे तो ये आ गया x plus y complement plus, इसको सॉल्व कीजिए तो ये एक्सनॉर का कॉम्प्लीमेंट एक्सॉर है, तो ये हो गया x complement y plus x y complement and इसका है एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई। अब बस लास्ट स्टेप है almost, x y dot x is your x y X Y Y complement के साथ तो वाई और वाई कॉम्प्लीमेंट कैंसिल आउट हो जाएगा। एक्स कॉम्प्लीमेंट एक्स एक्स के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये टर्म देगा आपको एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई कॉम्प्लीमेंट ठीक है? Okay next X complement Y और उसके बाद एक्स और एक्स कॉम्प्लीमेंट आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये तीन टर्म्स बचेंगे इसको सिंप्लीफाई करने के बाद। अब इसमें भी देखिए कॉमन कैसे निकालना है, बहुत ही सिंपल है। ये इसके साथ कॉमन आएगा तो आपका कॉमन आएगा y, और ये इसके साथ कॉमन आएगा तो ये आएगा आपका x complement. So your answer is x complement plus y. Check करते हैं ऑप्शंस में है कि नहीं है। तो yes, x complement plus y is your option C. तो ये आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। I hope कि आपने सही बनाया होगा। Thank you.